नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Today Exam. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान जीके के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल याद करेंगे जो आपके राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा के नए पैटर्न पर आधारित हैं। अगर दोस्तों आप भी राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी सवालों को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी सवाल है जो बहुत बार राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा के एग्जाम में पूछे गए थे, इसलिए इन सभी सवालों को आप भी जरूर याद करें। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल। पहला सवाल है, राजस्थान में सर्वाधिक अमेरिकन कपास किस जिले में उगाई जाती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी गंगानगर जिला है जिसमें सर्वाधिक अमेरिकन कपास उगाई जाती हैं। किस जिले में उगाई जाती है सर्वाधिक अमेरिकन कपास? श्री गंगानगर जिले में। जबकि दूसरे स्थान पर श्री हनुमानगढ़ जिला है जिसमें सर्वाधिक अमेरिकन कपास उगाई जाती हैं। अगर सबसे अधिक पूछे तो किस जिले में? गंगानगर, और दूसरे स्थान पर पूछे तो हनुमानगढ़ जिले में। अगला दूसरा सवाल है, राजस्थान किस ताप कटिबंध में आता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी राजस्थान है वो उष्ण शीतोष्ण कटिबंध में आता है। किस ताप कटिबंध में आता है राजस्थान? वो आता है उष्ण शीतोष्ण कटिबंध में। अगला सवाल है, राजस्थान राज्य में पूर्णतः बहने वाली नदी कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी बनास नदी है जो राजस्थान राज्य में ही पूर्णतः बहने वाली नदी है। कौन सी नदी है जो राजस्थान राज्य से ही पूर्णतः बहने वाली नदी है? वो है बनास नदी। तो दोस्तों देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है वो है शहर पर्वत चोटी, जिसकी ऊंचाई है पंद्रह सौ संतानवे मीटर। कि, कितनी है? पंद्रह सौ संतानवे मीटर ऊंची चोटी है। इसका नाम है शहर चोटी, जो सिरोही जिले में बनी हुई है। कहाँ पर है? सिरोही जिले में। और दोस्तों सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वो है गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस मीटर। ये भी सिरोही जिले में ही बनी हुई है। इसी प्रकार अगला सवाल है, निम्न में से किस झील पर सोडियम सल्फेट संयंत्र स्थापित किया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी नागौर जिले की डीडवाना झील है जिस पर सोडियम सल्फेट संयंत्र स्थापित किया गया है। कहां पर किया गया है सोडियम सल्फेट संयंत्र स्थापित? वो किया गया है डीडवाना झील। और डीडवाना झील कहां पर है? वो है राजस्थान के नागौर जिले में।
अगला सवाल है, निम्न में से राजस्थान की सबसे वृद्ध सिंचाई परियोजना कौन सी है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, जो राजस्थान की सबसे वृद्ध सिंचाई परियोजना है। कौन सी परियोजना है राजस्थान की सबसे वृद्ध परियोजना? वो है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, जिसकी शुरुआत है वो मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। कब हुई थी? मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। अगला सवाल है, राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा को मावठ कहते हैं। क्या कहते हैं शीतकाल में होने वाली वर्षा को राजस्थान में? मावठ कहते हैं। अगला सवाल है, केंद्र सरकार ने जोधपुर में वन अनुसंधान विभाग की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की थी? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी राजस्थान सरकार या केंद्र सरकार ने जोधपुर ने वन अनुसंधान विभाग की स्थापना है वो प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत की थी। कब की थी? प्रथम पंचवर्षीय योजना के। और किसकी की थी? वो की थी वन अनुसंधान विभाग की, और ये जोधपुर जिले में बना हुआ है। अगला सवाल है, राजस्थान में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान बने हुए हैं? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी राजस्थान में कुल तीन राष्ट्रीय उद्यान बने हुए हैं। कौन कौन से हैं वो? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो सवाई माधोपुर जिले में है, दूसरा है केवलादेव घना राष्ट्रीय विहार पक्षी विहार जो भरतपुर जिले में है, तीसरा है मुकुंद मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क जो राजस्थान के कोटा जिले में बने हुए हैं, जबकि सभी से वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। यानी दोस्तों राजस्थान में कुल राष्ट्रीय उद्यान पूछे तो तीन है और कुल वन्य जीव अभ्यारण्य पूछे तो वो है कुल छब्बीस। अगला सवाल है, जोगी महल राजस्थान के किस अभ्यारण्य में स्थित हैं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी जोगी महल है वो राजस्थान के रणथंभौर अभ्यारण्य में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है जोगी महल राजस्थान के किस अभ्यारण्य में? वो है रणथंभौर अभ्यारण्य में। अगला सवाल है, ऊंट को राज्य पशु घोषित करने की घोषणा किस वर्ष में की थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी 19 सितंबर साल उन्नीस दो हज़ार चौदह में ऊंट को राज्य पशु घोषित करने की घोषणा की थी। कब की थी? वो की थी 19 सितंबर साल 2014 में। इसी प्रकार अगला सवाल है, राजस्थान राज्य में मुख्यतः कोयले की किस्म कौन सी पाई जाती है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी लिग्नाइट कोयले हैं वो राजस्थान में मुख्यतः पाए जाते हैं। कौन से किस्म के कोयले राजस्थान में पाए जाते हैं? लिग्नाइट किस्म के। और दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान तमिलनाडु के बाद दूसरे स्थान पर है जहां पर सर्वाधिक लिग्नाइट किस्म के कोयले पाए जाते हैं।
और ये बीकानेर, नागौर तथा बाड़मेर में सबसे ज़्यादा लिग्नाइट कोयले निकाले जाते हैं। राजस्थान के किन किन जिलों में लिग्नाइट कोयले निकाले जाते हैं? बीकानेर, नागौर तथा बाड़मेर जिले में। इसी प्रकार अगला अंतिम सवाल है, सीमा सुरक्षा बल का फ्रंटियर मुख्यालय राजस्थान में कहाँ पर है? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी राजस्थान के जोधपुर जिले में सीमा सुरक्षा बल का फ्रंटियर मुख्यालय बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है सीमा सुरक्षा बल का फ्रंटियर मुख्यालय? राजस्थान के जोधपुर जिले में। तो दोस्तों ये थे राजस्थान जीके के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल जो राजस्थान पुलिस एसआई परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। अगर दोस्तों ये आपको सभी सवाल अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें। और दोस्तों इन सभी सवालों का PDF फाइल है वो आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप अच्छे से Telegram ग्रुप।